Hi guys, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कि देखो ऑलरेडी uh, मैंने ना कैंडल रीडिंग के द्वारा करंट फीलिंग्स के ऊपर भी और फ्यूचर रीडिंग्स के ऊपर भी मैंने रीडिंग किया है regarding the new moon in Pisces जो होने वाला है twentieth of February 2023 अभी हम देखेंगे with the tarot cards and oracle cards and charms and runes के द्वारा हम ये देखेंगे कि आपके जीवन में क्या कुछ आने का पॉसिबिलिटीज है, क्या कुछ डेवलपमेंट हो सकता है after the new moon in Pisces ठीक है with the tarot and the oracle and the charms and runes तो डिफरेंट टेक्निक्स मैं यूज कर रही हूँ तो प्लीज रीडिंग को लास्ट तक देखिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Instagram में फॉलो करें at Sudakshina one three six nine and you can also subscribe my another channel so let's get started guys यहाँ पे हम फर्स्ट डेक से देखेंगे, फिर दूसरा डेक फिर तीसरा हम देखेंगे ओरेकल कार्ड से और लास्ट में हम देखेंगे रून्स एंड चार्म्स ठीक है? So let's start let's find it out okay so universe spirit guides and angels please guide me in the right direction की मेरे जो व्यूअर्स हैं, उनके ज़िंदगी में क्या कुछ खुशखबरियाँ आ सकता है, क्या कुछ डेवलपमेंट हो सकते हैं, क्या कुछ चेंजेस हो सकते हैं after the new moon in Pisces. Universe spirit guides and angels please guide me. Thank you universe, thank you spirits and thank you guides. Please guide me. Thank you. Okay, so we do have the three of wands. Wow, I love this card basically. Seven of swords, ठीक है, two of wands, the sun, बस न्यूट्रलाइज हो गया। कुछ नेगेटिव्स भी था तो न्यूट्रलाइज हुआ। नाइट ऑफ पेंटाकल्स, ठीक है, हम दो डेक देखेंगे and definitely we will come into conclusion. Eight of pentacles, इसको मैं यहाँ पे रख देती हूँ। इस डेक को हम देख लेते हैं। So we do have the world card, we do have the two of swords, page of wands, the high priest, that is the Hierophant one, okay, and the Oak King. Hmm. Bottom of the deck हमारे पास है स्टार, यहाँ पे स्टार, यहाँ पे एट ऑफ पेंटाकल्स, ठीक है, मैं थोड़ा सा अरेंज कर लेती हूँ and then I will let you know. कुछ इंपॉर्टेंट मैं डेट्स भी बता देती हूँ। Okay, so three two seven three is very important, three two seven five twelve and twenty one आप देख सकते हैं एक साथ, ठीक है, twelve twenty one twelve twelve and the number ten is also very important.
Nineteen number is important ठीक है? Aries Leo Sagittarius as the fire sign Aquarius Gemini Libra Kumbh Mithun तुला राशि, मेष सिंह धनु राशि, यहाँ पे है वर्गो कन्या राशि काफ़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे पाइशिस मीन राशि यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे लियो इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे यस टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन वृषभ कन्या मकर राशि यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कैंसर पाइशिस एंड स्कॉर्पियो कर्क वृश्चिक और मीन राशि भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे the star as the Aquarius कुंभ राशि और यहाँ पे एट ऑफ़ पेंटाकल्स भी है as the bottom of the deck अगर हम स्टार्ट करें, शुरुआत से अगर हम देखें तो यहाँ पे बहुत पॉसिबिलिटीज आपका बनता है। After the new moon in Pisces कि जनरली लोग अपने जहाँ पे भी रहते हैं, जहाँ पे भी आपकी नेटिव प्लेस है, वहाँ से दूर जाने का आपके पास योग आएगा, ठीक है? ट्रैवलिंग योग जो बोला जाता है कि कुंडली में ऑटोमेटिकली क्रिएट होता है और कुछ नेसेसिटी के वजह से आपको दूर जाना पड़ेगा। Maybe for your business maybe for attending conference maybe आप अपने फ्रेंड्स को मीट करने के लिए जाओगे मे बी आप अपने घर वालों के लिए जाओगे, आपको नौकरी मिल सकता है जॉब ऑफर्स आ सकते हैं बट ध्यान रहना, ध्यान से मैं बोल रही हूँ, ध्यान से सुनो भी और ये सब एडवाइस फॉलो करो भी, ठीक है। कोई ऑफर्स आपके लिए आ रहा है फ्रॉम ओवरसीज और कहीं भी कंपनी के लिए, वो अगर कोई टोकन मनी मांग रहे हैं तो वहाँ पे खबरदार उनको कुछ टोकन मनी मत देना, ठीक है। Tarot is always a guidance, tarot is never a superstition. ये अंधविश्वास की बात नहीं है। ऑफ कोर्स यहाँ पे एक लॉजिकल बात होता है। यहाँ पे ऑफ कोर्स यहाँ पे सेवन ऑफ स्वर्ड्स है, इसलिए मैंने कहा कि कोई ट्रैप में आप आ सकते हैं तो इससे आप अवेयर रहिए। जितना आप अवेयर रहेंगे उतना कम ट्रैप में आप आएंगे, क्योंकि लो, लोग आपके भोलेपन का फ़ायदा उठा सकते हैं। दूसरा चीज़ है कि आपके पास आइडियाज़ काफ़ी ज़्यादा होंगे, लेकिन उसको आप प्रैक्टिकली, ठीक है, लगाने की, प्रयोग करने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा, तो आप कामयाब यहाँ पे होते हुए दिखाई दे रहे हैं। भले आपको मिस कर सकते हैं आप अपने सोलमेट को कि मैं इस वक्त अकेला हूँ, मैं इस वक्त अकेली हूँ, मेरे साथ कोई नहीं है, लेकिन आपको अपना साथ खुद देना पड़ेगा। You will be self dependent, okay, खुद का साथ दीजिए, ठीक है। एंड डेफिनेटली मुझे लग रहा है कुछ लोगों के लिए you can meet your own soulmate due to manifestation process, या डेफिनेटली जिसका जब टाइम होता है वो आना ही होता है वहाँ पे। तो यहाँ पे मुझे विद द सन कार्ड यहाँ पे दिखाई दे रहा है ब्राइट पॉसिबिलिटीज ओके यहाँ पे दिखाई दे रहा है रिकन्सिलिएशन यहाँ पे दिखाई दे रहा है जैसे फूलों की, जैसे चादर पे आप लोग चल रहे हैं, ठीक है? और यहाँ पे बहुत बड़े बड़े सनफ्लावर्स है। सनफ्लावर का साइज़ एवरेज साइज़ से बड़ा दिखाई दे रहा है। सो, यहाँ पे ग्रोथ प्रॉस्पेरिटी भी मैग्नीफाई हो रहा है। मतलब ज़्यादा से ज़्यादा दस गुना ज़्यादा जो एक नॉर्मल चीज़ें हैं उससे ज़्यादा आपको अपना जो हार्ड वर्क है उसका आपका जो बेनिफिट है वो आपको मिल रहा है। लॉन्ग टर्म बेनिफिट आपको ज़्यादा मिल रहा है। कोई कोलैबोरेशन हो सकता है पार्टनरशिप बिज़नेस हो सकता है, जो भी हो, ठीक है you are meeting the love of your life and you will be very happy बहुत खुश रहोगे आप। कुछ लॉन्ग टर्म प्लानिंग आप कर सकते हैं, लेकिन अगर आप फंस गए, अगर आप स्टक हो गए तो इसका चिंता मत कीजिएगा। आपकी इंटरनल करेज आपकी जो अंदरूनी शक्ति है, वो आपको कहाँ तक लेके जा रहा है, वो आपको स्टार पोजीशन तक पहुँचा रहा है, ठीक है? एंड आपकी जो यहाँ पे देखो स्टार यहाँ पे ऐसे ही लोग नहीं बनते। काफ़ी बार कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है, काफ़ी बार स्ट्रगल्स भी करने पड़ते हैं। रात रात पे आप जो जाके काम कर रहे हैं, चाहे वो स्टडीज़ हो, चाहे किसी की ट्रेनिंग प्रोग्राम हो, चाहे आप कुछ भी प्लान कर रहे हैं okay you may be a writer may be आपकी लिखने की शक्ति जो है वो अधिक बढ़ता जा रहा है। लोग आपके आर्टिकल्स पढ़ेंगे, लोग आप जो लिखोगे उससे काफ़ी इम्प्रेस्ड होंगे, आपके फ़ैन फॉलोइंग बढ़ सकते हैं, आपके एडमायरर्स जो है, ठीक है, आपको जो बहुत ज़्यादा मानते हैं वो आपको और मानना शुरू कर देंगे। आप उनको प्रूफ दिखा दोगे see this is my talent ठीक है, मैं जो बोलना चाहता हूँ, मैं जो बोलना चाहती हूँ, आप ध्यान से सुने, ठीक है। कहीं ना कहीं भी मुझे दिख रहा है आपकी लिटरेरी स्किल्स, आपके आर्ट्स के प्रति, ठीक है, साइंस के प्रति हो, आर्ट्स के प्रति हो, आपकी बहुत ज़्यादा मतलब इंटेंशन बहुत क्लियर दिखाई दे रहा है कि नहीं, आप डिसाइड कर लोगे मुझे ये रास्ता सिलेक्ट मैंने कर लिया है, अभी मुझे टॉप पोजीशन तक पहुँचने से कोई नहीं रोक सकता। मतलब आप कुछ ही दिनों में अपने आप को काफ़ी हेल्दी स्ट्रांग महसूस करोगे। पहले जो आपको आलस लगता था ना कि अरे नहीं बाप रे बाद में देखेंगे, अरे बहुत टायर्ड हूँ मैं, अभी कुछ सोचने का वक्त नहीं है, मैं भी अब आपके लिए लव लाइफ के लिए भी वक्त नहीं था, सब सोचोगे। हो सकता है कि आपने पहले बहुत ज़्यादा बेवफा वाला इश्क देखा है, पर अभी आप रियल वाला इश्क देखोगे, ठीक है, इश्क वाला लव देखोगे, and definitely you will be very much, you can say that having satisfaction. सबसे ज़्यादा बात होता है, बहुत ज़्यादा सैलरी भी हमें सेटिस्फाई नहीं कर पाता, लेकिन अगर लोग बहुत अच्छे मिल जाते हैं हमारे आसपास और हमारे पार्टनर भी कई हद तक सपोर्ट करते हैं तो हमारा ज़िंदगी बहुत ही खुशी हमें वहाँ पे मिलता है। बहुत पैसे से क्या होगा अगर आपको सपोर्ट नहीं मिल रहा है तो, बहुत सपोर्ट से भी क्या होगा अगर आपका मॉनेटरी बेनिफिट्स भी नहीं हो रहा है तो। फाइनेंशियली मुझे दिख रहा है यहाँ पे ग्रोथ आते हुए, ठीक है, आप बहुत ही अच्छा प्लानिंग कर पाओगे, जिसके वजह से रिजल्ट ये आएगा कि आप जो भी हाथ में लोगे वो आपका, जैसे बोलते हैं ना, it will turn into gold, ठीक है, सोना हो जाएगा वो। इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हो आप इस दौरान, लेकिन रिस्की इन्वेस्टमेंट्स मत करना या किसी के ट्रैप में मत आना। अगर कोई बोल रहा है कि मेरे अकाउंट पे आपको पैसा डाल देना है, सो नो, आपको हमेशा कंपनी के नाम पे, किसी भी कंपनी के नाम पे आपको पैसा देना चाहिए, ठीक है। किसी के नाम पे अगर आप चेक लिख रहे हैं तो दस बार सोचिए उस कंपनी में वो आदमी या औरत काम करते हैं या नहीं, आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि मुझे यहाँ पे इस तरह का झंझट दिखाई दे रहा है। अगर अच्छा भी दिखाई दे रहा है, बेनिफिट्स भी दिखाई दे रहा है, सो यहाँ पे प्रॉब्लम्स भी दिखाई दे रहा है। आपको प्रॉपर्टी रिलेटेड इश्यूज में आप फंस सकते हैं। सो आप अपने रिलेटिव्स के साथ, जो भी आपके उस ज़मीन के हिस्सेदार हैं, उनके साथ आप डिस्कशन कीजिए, लेकिन बैठ के, ठीक है। आप अगर आर्गूमेंट्स करेंगे तो उस साइड से भी आर्गूमेंट का पॉसिबिलिटी है, ठीक है। और अगर आप अपने काम के जगह पे सिलसिले के लिए अगर आप अपने बॉस के साथ फ्रैंकली बात करना चाहते हैं, so you should directly talk to your boss and not to your colleagues, ठीक है, क्योंकि वो आपको गुमराह कर सकते हैं। दूसरा चीज़ है कि कोई पॉइजनस रिलेशनशिप, बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक रिलेशनशिप से आपको आज़ादी मिल सकता है। ट्रैवल टूर हो सकता है, कोई ट्रैवल टूर अच्छा पैकेज आपको मिल गया और आप अपने पार्टनर के साथ बहुत ही अच्छा सा एक हनीमून पैकेज आपने ले लिया, ठीक है। कुछ लोग बेबी मून में भी जा सकते हैं, मे बी और वाइफ और पार्टनर is pregnant, may be अगर आप फीमेल है तो आप प्रेग्नेंट है, या आपको गुड न्यूज़ मिल रहा है, बहुत अच्छा आपने मैनिफेस्ट किया, बहुत ट्राई कर रहे थे and you are getting the success, क्योंकि arrival of a girl child, arrival of a boy, ठीक है, यहाँ पे मुझे दिख रहा है। दूसरा चीज़ जो मुझे दिख रहा है, कोई इनोवेटिव प्रोजेक्ट के ऊपर अगर आपने पैसा लगाया था और वो फंस गया था, लेकिन वो ऑटोमेटिकली रिलीज हो जाएगा। मैंने बेनिफिट्स भी बताया है और मैंने यहाँ पे प्रॉब्लम्स भी बताया है, ठीक है। सो आप दोनों के ऊपर नज़र दीजिएगा।
ठीक है, कोई छल कर सकता है, छलावा कर सकता है, लेकिन आप इतना मच्योर्ड होंगे, वो करके भी कोई फ़ायदा नहीं। अगर आपकी उम्र कम है, अब जान लो, अगर आपका उम्र कम है सो आप प्लीज़ अगर आप इस फ़ील्ड में नए हैं, इससे पहले आपने कभी भी इस फ़ील्ड में कोई काम नहीं किया है सो आप अपने सीनियर से मोस्ट ट्रस्टेड पर्सन से कंसल्ट कीजिए, ठीक है, वरना कुछ लोग आपको बहका सकते हैं, ठीक है। अगर आप कहीं ट्रैवल के लिए भी जा रहे हैं सो अननेसरी पैसा किसी को भी मत दीजिएगा, खर्चा मत कीजिएगा, ओवर एक्सपेंसेस हो सकता है, so you should be aware of. But ultimately जो मुझे ओवरऑल का कार्ड्स मिला है वो बहुत ही बढ़िया है, eight of pentacles and seventeen. So eight is a number where maybe it is delayed, maybe it is denied, but it will definitely never get like that of result. मतलब आपका रिजल्ट बहुत अच्छा होगा। जिस तरह का आप सोच रहे थे कि नहीं मुझे कुछ नहीं मिलेगा, मुझे कुछ हासिल नहीं होगा, वैसा नहीं है। आपकी हेल्थ इम्प्रूवमेंट भी अच्छा होगा, शारीरिक और मानसिक तनाव से आप मुक्त होंगे। तीसरा चीज़ जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है, आप ग्लो करेंगे अंदर से, ठीक है, आपका जो इनर ग्लो है वो बाहर भी रिफ्लेक्ट करेगा, ठीक है। और हो सके कोई माउंटेन स्प्रिंग, मतलब कोई झरना हो, कोई वाटर बॉडी हो, उसके सामने रहने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। थोड़ा सा मिनरल वाटर बाथ आप ले सकते हैं, मिनरल सॉल्ट वाटर बाथ आप ले सकते हैं, और अपना स्किन का ध्यान रखिएगा, ठीक है। और healthy eating always leads to healthy of के ऑप्शंस। मे बी आप ऑयली स्पाइसी फूड खा लेते हैं, ठीक है, बट उसके ऊपर थोड़ा सा आपको नज़र देना पड़ेगा। अगर आप ऑलरेडी हीलिंग प्रोफेशन में हैं, ठीक है, अगर आप कोई भी जगह पे ऐसा है जहाँ पे स्पिरिचुअलिटी इन्वॉल्व है, तो वहाँ पे मुझे दिख रहा है आपका भी वहाँ पे इम्प्रूवमेंट्स काफ़ी ज़्यादा आ रहा है। जैसे मैंने आपको कहा है, अगर आप ऑनलाइन में भी काम कर रहे हैं, अगर आप ऑफलाइन कर रहे हैं, अगर आप वीडियो क्रिएटर हैं, अगर आप नए फ्रेंचाइजी लिए हैं, ठीक है, तो वहाँ पे भी मुझे यहाँ पे सिग्निफिकेंट ग्रोथ दिखाई दे रहा है। आज का रीडिंग वही था, थीम वही था कि क्या बहुत बड़ा परिवर्तन, वर्ल्ड है, सन है, ठीक है, और यहाँ पे क्या है, द हाई प्रीस्ट है। सो ऑफ कोर्स आप एक्सपेक्ट कर ही सकते हैं कि मेजर चेंजेस आपके लाइफ को इम्पैक्ट करेगा, ठीक है। आपको लग सकता है ये तूफान है, ये एक सुनामी जैसा है, लेकिन नैया पार हो ही जाता है। जिसका होना होता है, रेस्क्यू करने वाले कोई ना कोई होंगे ही। Three of wands and two of wands automatically suggest करते हैं कि आपके जो व्यवसाय है या आपके जो एक्सपेंशन प्लान है, आप सोच रहे थे कि मैं इस साल का जो मेरे पास शॉप है, अगर आप बिजनेस पर्सन है, मैं नहीं करूँगा, मैं उसको और बढ़ाऊँगा, मैं उसको और प्रमोट करूँगा। इस तरह से मैं भी आपके जो ऑनलाइन भी अगर आप काम कर रहे हैं तो आपने सोचा होगा कि कुछ मुझे वेबसाइट्स में कुछ इंट्रोड्यूस करना है और मुझे कुछ कर दिखाना है, podcast, any type of blogging, whatever भी इट इज़. मैंने मतलब आपने सोचा कि नहीं, now I should do more and more, ठीक है। पार्टनरशिप बिजनेस बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है, बट यहाँ पे सेवन ऑफ स्वर्ड्स इस चीज़ का भी इंडिकेशन है कि आप भी ऑनेस्ट रहिए अपने डीलिंग्स के साथ, और जो भी जिसके साथ भी आप काम कर रहे हैं उनसे भी आप एक्सपेक्ट यही करेंगे कि वो आपके साथ कोई मतलब ढोंग ना रचाए और आपको साफ-साफ कह दे, ठीक है। यहाँ पे हम देखेंगे आपके लिए एक एडवाइस कार्ड्स, तीन एडवाइस कार्ड्स हम देख लेते हैं। राइट, सो अननोन टेरिटरी, मैंने आपको यहाँ पे देखो वर्ल्ड है, थ्री ऑफ वैंड्स है, और यहाँ पे है unknown territory. You are exactly where you need to be. अगर आपको लग रहा है कि मेरा रास्ता जो है वो कहाँ जाएगा मुझे पता नहीं है, पर आपका रास्ता वहीं पे है जहाँ पे आपको जाना चाहिए। आप अगर जाना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल अगर हम इंडिया का एग्जांपल दें, आपको जाना था, ठीक है, कोई और जगह पे, फॉर एग्जांपल बैंगलोर आपको जाना था, ठीक है, बेंगलुरु, बट कहीं ना कहीं पे आपको लगता लग रहा होगा कि नहीं, Bengaluru is the right place for me. Yes, it is the right place for you. Maybe आपको लग सकता है कि नहीं, मुझे जाने से क्या वहाँ पे हेल्प मिलेगा, क्या वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा मैनेजेबल होंगे, क्या वहाँ के लोग मेरे साथ पार्टिसिपेट करेंगे। यस, यस, आपकी नॉलेज ही, आपकी जो ज्ञान है उसकी वृद्धि, आपके में भी ट्रेनिंग फिक्स हो गया है, आपको जाना पड़ेगा वहाँ पे। You are exactly where you need to be, ठीक है। तो आप ऐसा मत सोचिएगा कि आप भटक गए हैं, no, it's not like that. You are a beacon for others, yes you are, yes you are a star and you need to be, ठीक है। और आप लोग कमेंट्स में लिखिएगा आई एम अ स्टार, ठीक है, and I am exactly where I need to be. I am a star and I am exactly where I need to be. ये इसको प्रेजेंट टेंस में ही लिखिएगा, ठीक है। You are beacon for others, आप लोगों के लिए मोटिवेशन फैक्टर है, लोग आपसे ही सीखते हैं, लोग आप, आपके लिए ही प्रतीक्षा करते हैं, आपके सबॉर्डिनेट्स आपसे ही सीखेंगे। So don't you think about it. ये पिक्चर देख के मुझे एक आ, पर्सन की याद आ रही है, I forgot his name, I am sorry for that, but बहुत ही एडवेंचरस है वो, बहुत ही फिजिकल प्रॉब्लम्स होते हुए भी उन्होंने चुनौती को इस तरह से लिया कि वो कोई भी पहाड़ी इलाके में एडवेंचर करते हैं। So that is called the leadership quality, जहाँ पे हमारे अंदर जो है हेल्थ की प्रॉब्लम्स हो सकती है, लेकिन उस वो कभी भी बाधाएं ना बने आगे बढ़ने का। Wandering path, enjoy the journey. हमेशा जहाँ पे भी जाओ आप, लेआउट जो भी हो, ठीक है, मैप जो भी हो, उस जर्नी का, उस सफ़र का एंजॉयमेंट आप हमेशा करें, ठीक है। डेस्टिनेशन का मत सोचें, वो जो सफ़र आप कर रहे हो, सफ़र S F F E R नहीं है, जर्नी जो आप कर रहे हो, ठीक है, जा जो रहे हो आप, उसको एंजॉय करते करते करो, ठीक है। अभी हम थोड़ा सा चार्म्स और रून्स देख लेते हैं। Sorry for the sound. So there can be an engagement, official engagement हो सकता है। एंड सनफ्लावर, वहाँ पे भी सन था, सनफ्लावर बहुत बड़ा करके आ रहा है यहाँ पे। So of course you are going to get the soulmate. Okay, healing qualities आपके अंदर है, आप लोगों को हील भी कर सकते हैं। डेफिनेटली आई डू बिलीव कि कुछ प्रॉब्लम्स आपके लाइफ में था, डेफिनेटली वो चला जाएगा। मैस्क्यूलिन में भी आपके जीवन में आपके जो स्पिरिट है, right, divine masculine and divine feminine energies need to balance. Okay, और मे बी आप कभी कभी बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो जा रहे हो या कभी कभी बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहे हो, so you need to be that. देखो आई टोल्ड यू ना, टूर, ट्रैवल, ठीक है, लैंडिंग <laughs> यहाँ पे लगा हुआ रहेगा आपके लाइफ में। So you will smile, lovely heart, transformation is hundred percent there, ठीक है। चेंज आपको नज़र में आएगा, खुद के बिहेवियर में आप देखो कि चेंज आ रहा है और लोगों की भी बर्ताव आपकी तरफ अलग ही हो रहा है। So this is all about today's reading guys. I hope you like it, and if you like please do share, subscribe and do comment in the comment section. Till then take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth always exposes darkness and will.